Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे साइंस के 24 क्वेश्चन है जो मैं आपको बताने वाला हूं, ठीक है, जो कि एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है साइंस के 24 क्वेश्चन। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन है आपका, बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो विटामिन बी वन की कमी से आपका बेरी बेरी रोग होता है। अगला क्वेश्चन है, पेप्सिन क्या होता है? दोस्तों पेप्सिन एक एंजाइम होता है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? एंजाइम। अगला क्वेश्चन है, ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में परिवर्तन यकृत में होता है, किंतु इसका संग्रह कहाँ होता है? संग्रह का मतलब ये इकट्ठा कहाँ पर होता है ये पूछा गया, ठीक है। तो ये दोस्तों यकृत में इकट्ठा होता है या फिर पेशियों में? इसका आंसर क्या हो जाएगा? यकृत तथा पेशियों में, ठीक है दोस्तों। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, पित्त का मुख्य कार्य क्या होता है? पित्त का जो मुख्य कार्य है दोस्तों वो होता है पाचन में सहायक, ठीक है, पाचन क्रिया में सहायक होता है। अगला क्वेश्चन है, जनन क्षमता में कमी होती है। दोस्तों जनन क्षमता में कमी क्या होती है? विटामिन ई की कमी से, ठीक है, चाहे आदमी हो चाहे औरत हो, उसकी जनन क्षमता में जो कमी होती है वो विटामिन ई की कमी से होती है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा दूध प्रोटीन है? ठीक है, कौन सा दूध प्रोटीन है दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा केसिन। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, किस विटामिन को हार्मोन भी कहा जाता है? तो विटामिन डी को हार्मोन भी कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मलेरिया रोग का मुख्य कारक क्या है? जो मलेरिया रोग का मुख्य कारक क्या है दोस्तों? प्लाज्मोडियम। क्या है दोस्तों? प्लाज्मोडियम इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, क्या चीज़ है दोस्तों जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलती है? उसका आंसर हो जाएगा डायनेमो, ठीक है, डायनेमो इसका सही आंसर हो जाएगा। मैंने पिछले वीडियो में आपसे कहा था मैं साइंस के क्वेश्चन लेके आऊँगा आपके लिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखा करो, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है दोस्तों। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, हृदय में विकार का पता लगाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? ईसीजी का प्रयोग किया जाता है हृदय में विकार का पता लगाने के लिए। अगला क्वेश्चन है, किस रंग की तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक होती हैं? तो लाल रंग की तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक होती है। और इसका जो अगला क्वेश्चन है वो भी इंपॉर्टेंट है, सूर्य के प्रकाश में किस रंग का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है? इन दोनों क्वेश्चन में दोस्तों याद रखना है कि तरंग दैर्ध्य की अगर बात होगी, किस रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होती है, तो लाल रंग की होती है। अगर प्रकीर्णन की बात हो जाए तो बैंगनी होता है, ठीक है दोस्तों। प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है क्या? बैंगनी कलर का, ये आप याद रखना, ठीक है दोस्तों। तो ये दोनों क्वेश्चन आपको याद रखना है, कंफ्यूज नहीं होना। अगर तरंग दैर्ध्य पूछा जाए तो लाल रंग की, अगर प्रकीर्णन पूछा जाए तो बैंगनी रंग का, ठीक है दोस्तों, समझ में आ गई बात। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है, दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है? दूध में दोस्तों लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस रोग के रोकथाम के लिए बीसीजी का टीका लगाया जाता है? किस रोग के रोकथाम के लिए? तो टीबी की रोकथाम के लिए बीसीजी का टीका लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मलेरिया रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों प्लीहा। मलेरिया रोग में सबसे प्रभावित होता है प्लीहा। ठीक है, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोफोबिया बीमारी में किसका टीका लगाया जाता है? हाइड्रोफोबिया बीमारी में किसका टीका लगाया जाता है दोस्तों? रेबीज का टीका लगाया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, आंखों के किस रोग को दूर नहीं किया जा सकता? ऐसा कौन सा रोग है जिसे दूर नहीं किया जा सकता आंखों का? इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा वर्णांधता। ठीक है दोस्तों, एक ऐसा रोग है जिसे दूर नहीं किया जा सकता। अगला क्वेश्चन रहेगा आपका, मानव शरीर में किसकी अधिकता से हार्ट अटैक होता है? जो हार्ट अटैक की बीमारी होती है दोस्तों वो किसकी अधिकता से होती है? तो कोलेस्ट्रॉल की अधिकता से होती है। मानव शरीर के दिल में जब कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है तो रक्त का प्रवाह दोस्तों कम हो जाता है, बंद हो जाता है, जिसकी वजह से व्यक्ति को हार्ट अटैक की बीमारी होती है। ठीक है, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, मधुमेह रोग किसकी कमी से होता है? मधुमेह रोग दोस्तों इंसुलिन की कमी से होता है। अगला क्वेश्चन रहेगा, रक्त की प्रकृति कैसी होती है? तो जो रक्त की प्रकृति है दोस्तों वो होती है आपकी क्षारीय। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, पाचन क्रिया में प्रोटीन किस पदार्थ में बदल जाती है? तो पाचन क्रिया में प्रोटीन आपकी एमिनो अम्ल में बदल जाती है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, स्तनधारियों का सबसे महत्वपूर्ण लक्षण क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा चार कोष्ठीय हृदय। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, वह जीव जो मृत कार्बनिक पदार्थ पर उगता है उसे क्या कहा जाता है? तो सेप्रोफाइट उसे कहा जाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैंने आपको बताए हैं 24 क्वेश्चन। उम्मीद करता हूं सभी क्वेश्चन आपको पसंद आए होंगे। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लेना। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।